हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? देखिए, आज की एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम मैं आपके साथ जो बच्चों के माइंड में इस टाइम पर आकर प्रेशर क्रिएट कर देती है और उसका सोल्यूशन क्या हो वो मैं आपके पास लेकर आया हूं, क्योंकि बच्चों को कई बार इस वक्त पर आकर कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट में एक या दो चैप्टर उनके हाथ में ऐसे बार बार घूमते हैं आंखों के सामने, यार मैं ये दो या एक चैप्टर छोड़ के जाना चाह रहा हूं, अब मैं कैसे डिसीजन लूं, इनको छोड़ जाऊं या करके जाऊं। मतलब मुझे ये लग रहा है, देखने में तो ये लगता है कि पता नहीं पेपर में कहां से आ जाएगा, कुछ छोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन मेरी सिचुएशंस, मान लो मैंने आज तक वो चैप्टर अच्छे से देखा नहीं, या देखा भी था लेकिन अब मुझे लग रहा है भूल गया, या कोई भी वजह हो सकती है, तो मेरे माइंड में वो खटक रहा है, क्या करूं उसको लेकर, कैसे डिसीजन लूं। देखो, इसको कभी भी, मैं आपको पहले तो ये रियलिटी बताऊं, कभी भी ऐसा ना करो चलो मतलब फ्रेंड को फोन किया, वो कहता मैंने भी छोड़ा हुआ, आप भी छोड़ दो, ऐसे डिसीजन नहीं लेना। मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको लग रहा है कि आप छोड़ना चाह रहे हो तो उसमें क्या स्मार्ट वर्क लगाओ, आज मैं आपको वो रास्ता बताऊंगा। देखो, सबसे पहले तो मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप चलूंगा, ठीक है, एक एक स्टेप कि मेरे ऊपर ये सिचुएशन आ गई है तो मैं क्या करूंगा, मैं आपको वैसे स्टेप बाय स्टेप चलूंगा। देखो, सबसे पहली बात, हो सकता है आप फाउंडेशन के स्टूडेंट हो, इंटर या आईपीसीसी ओल्ड न्यू सिलेबस मतलब, या फाइनल में ओल्ड न्यू सिलेबस, तो आपका कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी चैप्टर है, मैं आपको एक एग्जाम्पल देने लगा हूं, ये एग्जाम्पल आप किसी भी सब्जेक्ट में फिट कर लेना, आपके काम आ जाएगी। मान लो एक फॉर एग्जाम्पल एक ca final old syllabus का स्टूडेंट है और उसका सपोज कर लो डायरेक्ट टैक्सेस का, आप स्क्रीन पर भी देख रहे होगे कि डायरेक्ट टैक्सेस का उसका सब्जेक्ट है, और वो सोच रहा है अपने माइंड में कि मेरे पास एक चैप्टर है पेनल्टीज, पेनल्टीज चैप्टर है, मैं ये चैप्टर छोड़ने के बारे में सोच रहा हूं कि मेरे से इतने सेक्शन या इतनी पेनल्टीज याद नहीं हो रही, तो मैं कैसे डिसीजन लूं। तो मैंने इसको भी चैप्टर को पोस्टपोन किया, चलो बाद में देखते हैं, बाद में देखते हैं, लेकिन अब मेरे को परेशानी हो रही है कि फाइनल डिसाइड करो करना है या नहीं करना है। सबसे पहले क्या करना चाहिए हमें, सबसे पहले ऐसे नहीं बिना सोचे समझे छोड़ दो, सबसे पहले उस चैप्टर को लेकर अपना पास्ट डाटा उठाओ, आपके पास लेटेस्ट से लेकर पास्ट जाओ, कुछ पांच छह अटेम्प्ट्स के पेपर्स में देखो कि क्या उसमें से कितना का आ रहा है, हर बार आ रहा है या नहीं आ रहा है। मैं आपको एक प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। मैंने फॉर एग्जांपल जनवरी 21 के पेपर में देखा कि पेनल्टीज चैप्टर में से 6 नंबर का पेपर में आया हुआ है। फिर मैंने नवंबर 20 में देखा ये 4 मार्क्स का आया हुआ है। देखो मैं आपको ये भी बता दूं, ये मैंने स्क्रीन पे ना वैसे एनालाइजर खोला हुआ है, आपके पास स्कैनर अवेलेबल है तो उसमें चैप्टर वाइज ऑलरेडी क्वेश्चंस ही दिए होते हैं, आप उसकी हेल्प ले सकते हो। आपके पास अपना एनालिसिस किया हुआ है, आप उसको यूज कर सकते हो, वरना ये एनालाइजर सभी बच्चों को पता ही है, वैसे हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी लगाया होता है, अगर किसी को चाहिए होगा वेबसाइट पर अवेलेबल है। लेकिन इसमें कुछ ऐसा जादू मंत्र नहीं है, आपके पास अपना एनालिसिस है, आपके पास स्कैनर्स हैं, सबसे आपका यही पर्पस सॉल्व होगा जो मैं आपको करके दिखाने लगा हूं। अब देखो मैंने इसमें जनवरी 21 का पेपर में देखा कि 6 नंबर में आया हुआ है, नवंबर 20 में देखा 4 नंबर में आया हुआ है। अब इसके अलावा आपको ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि अगर आपका जो पेपर है उसमें एमसीक्यूज भी आते हैं, वो तो क्वेश्चन पेपर में बाहर आते नहीं, वो तो जैसे एनालाइजर में मुझे शो ही नहीं होंगे क्योंकि जो एक्चुअल सजेस्टेड आंसर है उसमें तो एमसीक्यू दिए ही नहीं होते, है ना। तो it means अब अगर इसमें से एमसीक्यू भी आए हुए 2 नंबर के तो 4 प्लस 2 हो गया। अब मुझे ये पता चला अच्छा 6 नंबर का और 4 नंबर का दो प्रीवियस अटेम्प्ट्स में आया हुआ है। मान लो मैंने जनवरी और नवंबर 20 को देखा। अब मान लो मैंने ये देखना है कि इसमें से ये जो आए हैं ये क्वेश्चन नंबर कौन सा आया हुआ है, थोड़ा सा ये देखूं <clears throat> तो मैंने कहीं कंपलसरी में तो नहीं आ रहा मैंडेटरी वाले में। तो मान लो सबसे पहले मैंने जनवरी 21 के पेपर को खोल के देखा, इसमें पेनल्टीज में क्वेश्चन नंबर आया था 6 का सी पार्ट। अब मैंने देखा कि नवंबर 20 में कौन सा आया हुआ है, नवंबर 20 में पेनल्टीज का मान लो फिफ्थ का ए का सेकंड पार्ट आया हुआ है। अब इसमें एमसीक्यू है नहीं है वो हम नहीं आइडिया लगा सकते। अब इसके बाद मैं जरा जाता हूं अपने इससे पीछे 4 पास्ट अटेम्प्ट्स में, तो मैंने मई 18, नवंबर 18, मई 19, नवंबर 19, ये सारे मान लो एनालाइजर को खोल लिया। अब मैं देख रहा हूं पेनल्टीज का कितना का आ रहा है। अच्छा यहाँ पे भी 10 नंबर का है, यहाँ पे 3 नंबर का है, यहाँ पे नहीं है तो हो सकता है एमसीक्यूज में आ गया हो, वो जजमेंट नहीं लगा सकते। यहाँ पे भी 8 का है। तो अब मुझे लग रहा है कि मेरा तो पेनल्टी चैप्टर को छोड़ने का डिसीजन गलत था, लेकिन मुझे लग रहा है मेरे पास टाइम नहीं है, मैं इस चैप्टर को समझ नहीं सकता। अब करना क्या चाहिए, अगर आपकी सिचुएशन ये बन जाती है कि पेपर में आ रहा है, ठीक है, अब आप क्या करो, सबसे पहले ये वाले जो पेपर में आए हैं इनके क्वेश्चन खोल लो। जैसे फॉर एग्जांपल मई 18 में 10 नंबर का आया है ना, तो मैं यहां से एनालाइजर से देख रहा हूं कि मई 18 में मेरे पास पेनल्टी का क्वेश्चन नंबर कौन सा था, सिक्स्थ का ए पार्ट और सिक्स्थ का बी पार्ट। मैंने वो क्वेश्चन पेपर खोला, सजेस्टेड आंसर खोला, इस क्वेश्चन को देख लिया, अच्छा ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये है, इस चीज में अपने मॉड्यूल में टिक लगा लिया कि इस टॉपिक में से पूछा गया है, ये क्वेश्चन है। फिर मैंने देख लिया ऐसे ही नवंबर 18 के पेपर में कि अच्छा मेरे पास पेनल्टीज वे से अच्छा थर्ड क्वेश्चन आया हुआ है। ऐसे ही आपके पास जो भी 6-7 पास पेपर्स का डाटा है, या आपके पास स्कैनर है या एनालाइजर्स हैं, आपने वहां से वो क्वेश्चंस नंबर देखा, सजेस्टेड में खोला और वहां पे देख लो क्वेश्चंस को। अब ये एटलीस्ट मेरी सजेशन ये है कि सीधा ही ऐसे चैप्टर को छोड़ने के बजाय आपने एटलीस्ट पास्ट 5-6 पेपर के क्वेश्चंस कर लिए उसके, उसमें ज्यादा लॉजिक कंसेप्ट क्लैरिटी में ना जाओ, एक लिमिटेड लेवल तक माइंड को मैसेज दो कि जितना आपको समझ आता है उतना अंडरस्टैंड कर लो। अब देखो क्या स्टडी मटेरियल में इस चैप्टर में जैसे कि क्वेश्चंस पेपर में आए हैं ऐसी छोटी छोटी कोई इलस्ट्रेशंस वगैरह हैं जो मेरे लिए पॉसिबल है, मैं उनको कवर कर लूं। अगर आपको लग रहा है तीन चार इलस्ट्रेशंस हैं, मैं सारे सेक्शंस नहीं पढ़ता हूं, हर सेक्शन में तो एग्जांपल लगी नहीं स्टडी में, जो तीन चार एग्जांपल्स हैं वो प्लस बैक क्वेश्चन देख लेता हूं। तो करते कराते आपने छोड़ने की बजाय मान लो आपने इस चैप्टर को ऐसे पास्ट पेपर देख लिए, जस्ट एग्जांपल्स देख ली, मान लो आपने ट्वेंटी परसेंट चैप्टर को देख लिया, जितना आप देख भी सकते थे टाइम के अकॉर्डिंगली, इसको समझ भी सकते थे, इससे ज्यादा मान लो आप नहीं जा सकते, आपकी कैपेसिटी नहीं है या टाइम नहीं है, तो आपने पूरा एनालाइज करके डिसीजन लिया और जो पॉसिबल था वो आपने कर लिया। अब माइंड पर कोई बोझ तो नहीं ना रहेगा कि मैंने सोचे बिना सोचे समझे छोड़ दिया या अपने फ्रेंड के कहने पर छोड़ दिया। अब पेपर में कई बार क्या होता है कि ये मैंने खुद चीजें फेस की हैं, बच्चों ने बहुत सारी फेस की हैं, मेरे साथ शेयर की हैं, कि जो चैप्टर हम घर से बहुत अच्छे से करके जा रहे हैं कि इसमें से तो जहां से मर्जी आ जाए मैं हैंडल कर लूंगा, ठीक है, उसमें से ऐसा क्वेश्चन आ गया जो मेरे को नहीं हैंडल हो पाया। लेकिन ये जो मैं ट्वेंटी परसेंट ऐसे पास्ट पेपर देख गया था, जा जाते जाते मैंने मॉड्यूल के क्वेश्चंस को एटलीस्ट गो थ्रू कर लिया था, लेकिन वैसा ही आ गया, ये मैंने अटेम्प्ट कर लिया, इसमें से तो मैंने सोचा था मैं कभी अटेम्प्ट भी नहीं कर सकता, पांच नंबर का मैंने बिल्कुल ठीक कर दिया, और, और वो जो जिसके ऊपर मेरी ग्रिप थी दस नंबर वाला, उसको मैं कर ही नहीं पाया। तो आपको इसने पेपर में फेल होने से बचा लिया। तो इसलिए मेरे ख्याल से आपको मेरी सारी बात समझ आ गई होगी, है ना। कोई भी चैप्टर अगर आपको लग रहा है कि ये तंग कर रहा है और आप प्रैक्टिकल होकर ये डिसीजन लेना चाहते हो कि मैं इसको अवॉइड करना चाह रहा हूं, तो एक बार एनालाइज जरूर कर लो। हाँ, कई बार होता है, अब मैं सारा नहीं खोलूंगा, कि कई बार होता है कुछ चैप्टर्स वाकई उसमें से कभी कुछ नहीं आ रहा, जो कभी कभी जाके आया है, तो आप उनको स्किप कर सकते हो अगर आपको लगता है कि मेरे पास टाइम नहीं है। टाइम है तो देख लो अगर जितना कर सकते हो, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि इसमें से आ भी रहा है और आप छोड़ के बैठे हो तो देख लो किस लेवल का आ रहा है और स्टडी में किस लेवल की उसके एग्जांपल्स हैं, अगर कंट्रोलेबल हैं तो देख लो इसको एक बार, सारा क्यों एज इट इज छोड़ के जाना, ठीक है। तो फिर भी अगर आपके माइंड में भी कोई क्वेरी घूमेगी तो मेरे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। बाकी जितने बच्चे चैनल पर न्यू है, मैं आपको ये बोल दूं कि जात से चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना। आपके एग्जाम तक मैं सारी प्रैक्टिकल लेवल की बातें करूंगा आपके साथ, एक मिनट भी आपका वेस्ट नहीं होगा, जो आपके एग्जाम में जाके काम आएंगी। तो चलिए ऑल द बेस्ट, आज इतना ही रखते हैं, कल दोबारा मिलूंगा। Again all the best, thank you so much.